बिटकॉइन, इथेरियम और बीएनबी के बाद अगर किसी प्रोजेक्ट के बारे में ज्यादा चर्चा होता है तो वो है Solana कॉइन, क्योंकि Solana लेयर वन प्रोजेक्ट है खुद का, उसका अपना blockchain है और भी कई सारे इसके की फीचर है। इनफैक्ट Solana के blockchain पे अभी काफी सारे टोकन जो है वो डेवलप हो रहे हैं। Solana के प्राइस भी काफी ज्यादा हाइक पे है। इस केस में क्या Solana कॉइन को आपको बाइंग करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। देखो, प्राइस प्रेडिक्शन को तो साइड में रखो, लेकिन Solana कॉइन आपके पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए। ये आप पिछले बुल रन से सुनते आ रहे हो और इनफैक्ट Solana कॉइन ने एक बहुत ही बेहतरीन सा रिटर्न भी दिया है इन पास्ट दिनों में। मैंने खुद Solana कॉइन से जबरदस्त सा प्रॉफिट लिया है। तो अभी क्या ये एग्जैक्ट टाइमिंग है Solana कॉइन में इन्वेस्ट करने का, क्योंकि बुल रन अब करीब है। मार्केट आप देख भी रहे हो कि कितना अच्छा पंप कर रहा है। इस वीडियो में हम डिटेल में बात करते हैं कि आखिर Solana कॉइन का प्राइसिंग क्या हो सकता है, किस टारगेट पे आपको फिलहाल के टाइम में बाइंग करना चाहिए और इससे आपको क्या रिटर्न देखने को मिल सकता है। वीडियो को एंड तक देखते रहिए। लेके चलता हूं आपको स्क्रीन पे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देता हूं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर से प्रेस कर लीजिए। साथ साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मिल जाएगा। Crypto rank, coin market cap या फिर या फिर कॉइन गेको पे आप देखोगे तो सब में आपको एक चीज सिमिलरिटी देखने को मिलेगी, जो कि है बिटकॉइन, इथेरियम, बीएनबी और उसके बाद फाइव नंबर पे Solana. यानी सभी वेबसाइट पे जो Solana कॉइन है वो ऑलमोस्ट फाइव नंबर के पोजीशन पे रैंक करता है। जहां पर लास्ट बुल रन में इथेरियम ने एक लंबा हाइक दिया था और चार हजार आठ सौ साठ डॉलर का एक ऑल टाइम हाई क्रिएट किया था। वहीं Solana कॉइन ने दो सौ उनसठ डॉलर का ऑल टाइम हाई क्रिएट किया था। डेट भी आप देख सकते हैं छह नवंबर दो हज़ार इक्कीस। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखिर Solana किस तरह का प्रोजेक्ट है। तो इसके वेबसाइट पे भी अगर आप आके देखते हो तो इसका वेबसाइट काफी ज्यादा सिंप्लीफाइड रखा गया है और काफी कुछ डिटेल्स आपको इसमें देखने को मिलेंगे। सबसे पहला चीज तो आपको बता दूं कि Solana एक प्रकार का डिसेंट्रलाइज्ड blockchain है और जिसके नेटिव blockchain का यूज करते हुए काफी सारे अभी टोकन मार्केट में डेवलप किए जा रहे हैं। इनफैक्ट Solana के ecosystem में कई सारे ऐसे मीम कॉइन है वो भी एडिट कर दिए गए हैं। Solana के फाउंडर जो कि एनाटोली याकोवेंको, जिन्होंने दो हज़ार सत्रह में इस प्रोजेक्ट की शुरुआत की थी। और Solana का बेसिक जो यूज है दोस्तों वो प्रॉब्लम को सॉल्व करने का काम करता है, यानी इथेरियम में या फिर कोई भी प्रोजेक्ट के अंदर कुछ खराबी है तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का काम करता है Solana. इनफैक्ट अगर देखा जाए तो इथेरियम से भी ज़्यादा फास्ट Solana का blockchain है, जहां पर पचास हज़ार ट्रांजैक्शन पर सेकेंड यहां पे एग्जीक्यूट होता है। वहीं इथेरियम की बात करें तो वहां पर ये जो ट्रांजैक्शन नंबर है वो बहुत ही कम है। Solana प्रूफ ऑफ स्टेक पे काम करता है। दो चीजें मार्केट में काम करती है, एक होता है प्रूफ ऑफ वर्क और एक होता है प्रूफ ऑफ स्टेक। इसके बारे में हम किसी और वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। नवंबर या फिर दिसंबर में जो Solana कॉइन ने ऑल टाइम हाई क्रिएट किया, उसके बाद इसका जो प्राइस है वो डाउन होते हुए चला गया और दिसंबर दो हज़ार बाईस तक तो इसकी प्राइसिंग ऑलमोस्ट पंद्रह डॉलर तक चला गया। लेकिन उसके बाद आप देखोगे इसमें ग्रोथ, तो आप देख सकते हो यहाँ पे पंद्रह डॉलर से ये आज के डेट में एक सौ इकहत्तर डॉलर तक ये पहुंच चुका है।
ऑलमोस्ट 1200 से 1300 परसेंट तक का रिटर्न दे चुका है। फंड राइजिंग की बात करें तो ये ऑलरेडी 314 मिलियन डॉलर की फंड राइज कर चुका है, जहां पर इसमें कई सारे जो वेंचर है वो यहाँ पे अपने फंड को इन्वेस्ट करके रखे हुए हैं। तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि Solana एक प्रकार का बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है और आने वाले वक्त में Solana कॉइन में बहुत ही जबरदस्त सा रैली देखने को मिलेगा। जब शुरू शुरू में इसका आईसीओ आया था तो इसका प्राइसिंग 0.22 डॉलर था, यानी 20 सेंट्स के करीब था और ऑल टाइम हाई में इसने करीब करीब बत्तीस हजार का रिटर्न दिया है। ये तो हो गया दोस्तों बात इसके ओवरव्यू का, जिससे आपको अंदाजा मिल चुका होगा कि ये प्रोजेक्ट कितना ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। अब बात करते हैं दोस्तों इसकी प्राइसिंग की। Solana के प्राइस एनालिसिस या फिर आरओआई को अगर आप ध्यान देते हो तो यहाँ पे देख सकते हैं Solana का प्राइस एनालिसिस है 2020 से 2024 का अगर आप रिटर्न देखते हो तो ये जो महीना चल रहा है अक्टूबर का महीना चल रहा है, 2020 में माइनस फोर्टी सिक्स परसेंट था, उसके बाद यहाँ पे 43% अप गया है। फिर से 2022 में माइनस वन पॉइंट सिक्स परसेंट है और वहीं 2023 में देखोगे तो 80% का रिटर्न दिया है अक्टूबर के महीने में। देखा जाए तो ओवरऑल अक्टूबर का महीना Solana कॉइन के लिए अच्छा ही रहा है। इस महीने अभी तक 8.26% का ये रिटर्न दे चुका है और चांसेस है कि ये रिटर्न और भी ज्यादा यहाँ पे इंक्रीज होगा। साथ साथ यहाँ पे नवंबर और दिसंबर का मंथ भी इसके लिए पॉजिटिव ही है। यहाँ पे मैंने Solana का चार्ट ओपन करके रखा है, यहाँ पे देख सकते हो करीब करीब चार महीने से Solana कॉइन इसी रेंज में मूव कर रहा है। लेकिन एक चीज आपने नोटिस किया होगा, यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर ब्रेकआउट मिला है और यहाँ से प्राइस पंप किया है। वही सेम चीज यहाँ पे ब्रेकआउट मिला और यहाँ से भी प्राइस पंप किया है। वही सेम चीज आप यहाँ पर भी देख सकते हो, यहाँ से भी पंपिंग हुआ है और वही सेम चीज अभी फिलहाल मार्केट में यहाँ पे हो रहा है और यहाँ से भी प्राइस पंप होने की ज्यादा से ज्यादा चांसेस है। अब जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो 160 से लेके एक तक का ये जोन को ब्रेक कर चुका है और हाईली चांसेस है कि यहाँ पे हमें शॉर्ट टर्म में इसका जो प्राइस है वो एक सौ इक्यासी डॉलर तक देखने को मिलेगा। हमारा फर्स्ट टारगेट हो गया एक सौ इक्यासी डॉलर का। सेकेंड टारगेट मैंने यहाँ पे मार्क किया है एक सौ तिरानवे डॉलर, तीसरा यहाँ पे 206 डॉलर और चौथा यहाँ पे 223 डॉलर। 223 डॉलर को हम यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए कंसीडर करेंगे जो कि बुल रन में होगा, बट शॉर्ट टर्म में ये आराम से 200 डॉलर तक को क्रॉस करते हुए दिखाई दे सकता है। इस केस में आपको बाइंग कहाँ पे करना चाहिए, तो आप चाहे तो ये जो अभी रेंज आपको दिखाई दे रहा है ना, इस रेंज में आप बाइंग कर सकते हो 160 से एक डॉलर के बीच में, या फिर आप वेट भी कर सकते हो। यहाँ से जब प्राइस में थोड़ा सा ब्रेकआउट देखने को मिले तब आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। मैं आपको फिर से सजेस्ट करूंगा कि यहाँ पर एक बार में ही अपना पूरा का पूरा फंड ना लगाए। एग्जाम्पल के लिए मान लो आपके पास एक हज़ार डॉलर है तो आप ये एक हज़ार डॉलर को एक बार में ही ना लगाए। पहला एंट्री आपने मान लो एक सौ साठ डॉलर पर ले लिया, सेकेंड एंट्री अगर ये 155 पे आता है तो वहां पर आप ले सकते हो, उसके बाद ये 130 पे आता है तो वहां पे आप ले सकते हो, उसके बाद ये 120 पे आता है तो वहां पे ले सकते हो। अपने पोर्टफोलियो को आपको डिवाइड करके यूज करना है, एक बार में ही आपको अपना पूरा का पूरा पैसा नहीं लगाना है। जैसे जैसे आपका टारगेट हीट होता है वैसे वैसे आप सेलिंग भी कर सकते हैं। जैसे मान लो आपने 120 पे एंट्री लिया था तो जितने अमाउंट से आपने एंट्री लिया उसे आप एक 130 पे या फिर 35 पे एग्जिट कर दो। फिर जो आपने 130 पे एंट्री लिया था उसे 145 पे एग्जिट कर दो, 150 पे लिया था उसे 180 पे कर दो, और 160 पे अगर लिया है तो उसे आप वेट कर सकते हैं 200 डॉलर तक जाने का। बाकी दोस्तों क्रिप्टो एक वोलेटाइल मार्केट है, जरूरी नहीं है कि मैं जो बता रहा हूँ वो 100% यहाँ पे करेक्ट होगा। कहीं पर भी आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो एक बार खुद से अपना रिसर्च जरूर से कीजिएगा, क्योंकि आफ्टर ऑल जो कुछ भी आप इन्वेस्ट कर रहे हो उससे प्रॉफिट भी आपका होगा, लॉस भी आपका होगा। मैं अपना प्रेडिक्शन बता रहा हूँ कि मैं इसी प्लान के अकॉर्डिंग मूव करने वाला हूँ। आप अपना खुद का रिसर्च करके और अपने प्लान के अकॉर्डिंग भी जा सकते हैं। ये था दोस्तों वीडियो ओवरऑल Solana कॉइन के बारे में। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को जानने को मिला होगा। वीडियो अगर हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। किसी और कॉइन के बारे में एनालिसिस चाहते हैं उस कॉइन का नाम नीचे कमेंट में जरूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो में हम उस कॉइन के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, good bye.